हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Rawat Chaudhary, Yash health and homeopathy Jodhpur से। आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं फीमेल हेल्थ से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। आज हम बात करने वाले हैं कि महिलाओं में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन बढ़ने के क्या कारण होते हैं जिसके कारण उनको कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। सबसे पहले हम समझने की कोशिश करते हैं कि फीमेल बॉडी के अंदर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन कहाँ बनता है और इसका उनकी बॉडी के अंदर क्या रोल है। फीमेल बॉडी के अंदर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का जो मेनली सिक्रेशन है वो उनकी ओवरीज के अंदर होता है। ओवरीज आप जानते हैं कि हर फीमेल के अंदर दो ओवरीज होती है। इन ओवरीज के अंदर उनके सारे जो सेक्सुअल हार्मोन्स होते हैं वो बनते हैं, जैसे वहाँ पे एस्ट्रोजन बनता है, प्रोजेस्टेरोन बनता है, एलएच बनता है, एफएसएच बनता है और भी कुछ दूसरे हार्मोन्स और फंक्शंस हैं जो ओवरीज के फीमेल बॉडी के अंदर होते हैं। लेकिन अगर हम बात करें टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की तो इसका प्रोडक्शन जो है उनकी ओवरीज में होता है। आप लोग जानते हैं कि टेस्टोस्टेरोन हार्मोन को मेनली मेल सेक्स हार्मोन कहा गया है और पुरुषों के अंदर ये बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बनता है, फीमेल के अंदर बहुत ही कम क्वांटिटी में बनता है। इसके कारण को भी समझ लेते हैं, क्योंकि जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन होता है इसका जो बॉडी के अंदर रोल है, जब आप उसको समझेंगे तो आप समझ जाएंगे कि इसको बॉडी के अंदर कम क्वांटिटी में क्यों बनता है और अगर उनकी बॉडी के अंदर फीमेल्स में बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बनेगा तो आपको क्या लक्षण देखने को मिलेंगे। अब हम समझें कि फीमेल बॉडी के अंदर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का क्या रोल है। इसके रोल को हम समझें तो ये फीमेल्स बॉडी के अंदर उनके जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है उनकी डेवलपमेंट के लिए रेस्पॉन्सिबल होता है, उनकी सेक्सुअल हेल्थ के लिए बहुत जरूरी होता है। ये फीमेल बॉडी के अंदर बोन मास, उनके जो मसल मास है उसके डेवलपमेंट के लिए जरूरी होता है। टेस्टोस्टेरोन हार्मोन आपकी बॉडी के अंदर एनर्जी और स्टेमिना को मेंटेन करने के लिए भी बहुत जरूरी होता है। इसी तरह से ये आपके मूड को अच्छा रखने के लिए भी रेस्पॉन्सिबल होता है। अगर आपकी बॉडी के अंदर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की कमी होगी तो आप देखेंगे आप लो फील करेंगे, आप डिप्रेस्ड फील करेंगे। तो आप समझ सकते हैं कि टेस्टोस्टेरोन हार्मोन फीमेल बॉडी के अंदर भी कितना इंपॉर्टेंट है। अब हम बात करते हैं नॉर्मल रेंज एक फीमेल बॉडी के अंदर टेस्टोस्टेरोन की क्या होनी चाहिए। एक एडल्ट फीमेल की हम बात करें तो उनके अंदर 15 टू 70 नैनोग्राम पर डेसीलीटर को नॉर्मल रेंज माना गया है। अगर आपके ब्लड टेस्ट में इसकी रेंज इससे ज़्यादा पाई जाती है तो इसका मतलब आपकी बॉडी के अंदर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन ज़्यादा बन रहा है। अब हम समझने की कोशिश करते हैं कि वो कौन से कारण होते हैं जिसके कारण फीमेल बॉडी के अंदर एक्स्ट्रा टेस्टोस्टेरोन या आपको हार्मोन इंबैलेंस देखने को मिलता है। कारणों की बात करें तो सबसे बड़ा कारण इसके अंदर देखा गया पीसीओडी या पीसीओएस। नेक्स्ट हम बात करें तो वो फीमेल जिनको थायराइड से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है या जिनको इंसुलिन की प्रॉब्लम है, यानी उनका शुगर लेवल है वो ज़्यादा रहता है, या एड्रेनल ग्लैंड से रिलेटेड प्रॉब्लम है, वो फीमेल जो लंबे समय से कोई तरह की मेडिसिन पे है या जिनकी लाइफ में बहुत ज़्यादा एंजाइटी या स्ट्रेस देखने को मिलता है। अगर आपकी ईटिंग हैबिट्स हेल्दी नहीं है, आप फास्ट फूड्स खा रहे हैं, आप पैक्ड फूड्स ले रहे हैं, आपको ओबेसिटी है, मोटापा है, तो ऐसी फीमेल्स के अंदर देखा गया कि टेस्टोस्टेरोन हार्मोन बढ़ जाता है। अब हम बात करें क्या सिम्टम या लक्षण देखने को मिलेंगे कि आपकी बॉडी के अंदर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन बढ़ रहा है। सिम्टम्स में आपको देखने को मिलेगा कि आपके पीरियड्स इरेगुलर हो गए हैं, या आप देखेंगे कि आप कोई तरह की हार्मोनल पिल्स ले रहे हैं तो आपको पीरियड्स आते हैं और जैसे ही आप वो हार्मोनल पिल्स बंद कर देते हैं तो आपके पीरियड्स आने बंद हो जाते हैं, तो आपको इरेगुलरिटी ऑफ पीरियड्स देखने को मिलेगी। नेक्स्ट आपको सिम्टम देखने को मिलेगा आपकी बॉडी पर हेयर ग्रोथ, जिसको हिर्सुटिज्म कहा जाता है। आप देखेंगे कि आपकी बॉडी पर जगह जगह पर जिस तरह से पुरुषों के मेल्स की बॉडी के अंदर हेयर ग्रोथ होता है, ऐसा आपको पैटर्न देखने को मिलेगा।
आपको अपने फेस पे हेयर ग्रोथ देखने को मिल सकती है, जैसे कि आपको यहाँ चिन वाले एरिया के अंदर हेयर ग्रोथ देखने को मिल सकती है, आपको अपर लिप में काफ़ी ज़्यादा हेयर ग्रोथ देखने को मिल सकती है, आप अपने ब्रेस्ट के एरिया में काफ़ी ज़्यादा हेयर ग्रोथ देख सकते हैं, बॉडी के दूसरे बॉडी पार्ट्स पर भी आपको हेयर ग्रोथ देखने को मिल सकती है। दूसरे आपको सिम्टम्स देखने को मिल सकते हैं कि आपकी बॉडी के अंदर एकने बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, ये पिंपल्स के लिए जो है आपका पीछा ही नहीं छोड़ते हैं। आपकी हालांकि काफ़ी एज के बाद भी आपको पिंपल्स देखने को मिल सकते हैं, जो रूटीन में usually 15 to 20 years age group में कॉमन होता है, बट आप देखते हैं कि आपकी एज थर्टीज़ हो गई, उसके बाद के अंदर भी आपको अगर पिंपल्स एकने हो रहे हैं तो यानी आपकी बॉडी के अंदर हार्मोनल इंबैलेंस की प्रॉब्लम है। इसी तरह से फीमेल्स के अंदर देखने को मिल सकता है कि मेल पैटर्न के अंदर उनको हेयर लॉस देखने को मिल सकता है। वो देखेंगे कि उनके सिर में आगे से जो है उनको हेयर लॉस हो रहा है, जैसे कि मेल्स के अंदर देखने को मिलता है, या थिनिंग ऑफ हेयर्स भी देखने को मिल सकता है। इसी तरह से अपने सेक्सुअल ऑर्गन्स के अंदर भी कुछ चेंजेस देख सकते हैं, जैसे वो देख सकते हैं कि उनके क्लिटोरिस का साइज है वो बढ़ गया है, या उनके ब्रेस्ट साइज में चेंजेस देख सकते हैं। मैरिड लाइफ के अंदर इनफर्टिलिटी देखने को मिल सकते हैं, या लॉस ऑफ सेक्सुअल डिजायर देखने को मिल सकती है। ये वो सिम्टम्स हैं जो फीमेल्स के अंदर हाई टेस्टोस्टेरोन के अंदर देखने को मिलते हैं। अगर आपको इस तरह के सिम्टम्स हैं, घबराएं नहीं, परेशान नहीं हो, आप अपने नज़दीक में जो भी होम्योपैथिक डॉक्टर हैं उनसे जाके मिलें और इसके अंदर कुछ ब्लड टेस्ट करवाए जा सकते हैं, आपके लिए एक अल्ट्रासाउंड करवाया जा सकता है और उसके अकॉर्डिंगली अगर आप treatment लेते हैं तो आप देखेंगे कि कोई भी कारण से अगर आपकी बॉडी के अंदर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन बढ़ गया है या दूसरे हार्मोनल इम्बेलेंसेज है तो आप उसको ठीक कर सकते हैं। इसी तरह से मुझसे जुड़े रहने के लिए इस YouTube Channel को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे मैं जैसे ही कोई वीडियो डालूं आपको नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you.